महाभारत एक ऐसा ग्रंत है जिसमें भारत का ही नहीं बलकि 20 सु इतिहाज का रह से छुपा हुआ है दोस्तो आज इस वीडियों में हम आपको महाभारत काल के ऐसे 10 बेक्तियों के बारे में बताएंगे जो बहुत ही रहास्माई थे और महान थे दोस्तों महाभारत काल के दस राहसमाई बेक्तियों में सबसे पहला नाम सहदेव का आता है बाचोपांडों में से नकुल और सहदेव दोनों ही मादरी और अस्वनी कुमार के पुत्र थे सहदेव भविस में होने वाली हर एक घटना को पहले ही जान लेते थे महाभारत का युद्ध होने से पहले ही सहदेव ये जान गये थे कि हम महाभारत होगी और इस युद्ध में कौन किसको मारेगा और कौन विजय होगा यह भी जान गये थे लेकिन भगवान कृष्ण ने उन्हें स्राप दिया था कि अगर वह इस बारे में किसी को बताएंगे तो उनकी मृत्ति हो जाएगी और इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर बारबरिक का नाम आता है बारबरिक दुनिया का सर्वसेश धनुधर थे बारबरिक के लिए तीन बा बताया जाता है कि वे बेद विद्याओं का अधन करके धरतराष्ट की राजसभा के समानित मंत्री बन गए थे गीता का उपदेश सिर्फ दो ही लोग सुन पाए थे एक अरजुन और दूसरा संजय बताया जाता है कि संजय को दिब द्रश्टी प्राप्त थी अतावे यु जब धत्राष्ट की म्रत्य हो जाती है तो संजय हिमाले पर चले जाते हैं वहां से वह कभी लौड कर नहीं आते हैं तो इस लिस्ट में चौथा नंबर अस्वस्थामा का आता है गुरुदुराचार के पुत्र अस्वस्थामा हर विद्या में प्रांगत थे वे चाहते तो जन अस्थानों में भटकता रहेगा इसलिए अस्वस्थामा आज भी जीवित है और इस लिस्ट में पाचवे नंबर पर कर्ण का नाम आता है बताया जाता है कि कर्ण को जल्म से ही भगवान सूर्य ने उसे कवच और कुंडल प्रदान किया था इसलिए इंद्र ने छल से उसे कवच और कुंडल दान में मांग लिया था क्योंकि इंद्र जानते थे कि यदि कण के पास कवच और कुंडल रहेगा तो कोई भी उसे युद्ध में परास्त नहीं कर पाएगा और नाहीं वह मारा जाएगा दोस्तों इस लिस्ट में छटवे नंबर पर भीम का नाम आ इस लिस्ट में साथवे नंबर पर घटोचक का नाम आता है घटोचक भीम का पुत्र था माना जाता है कि कद काठी के हिसाब से भीम पुत्र घटोचक इतना विसाल काय था कि वह लात मार कर रत को कई फुट पीछे फेक देता था और सैनिकों को वह अपने पैरों से कुचल देता था भीम की असुर पत्नी हिडिंबा से घटोचक का जन्म हुआ था और इस लिस्ट में आठवे नंबर पर भीष्म का नाम आता है बताया जाता है कि भीष्म को इच्छा मृत्व का बरदान प्राप था वे बिना अपनी इच्छा के नहीं मर सकते थे भीष्म एक महान और सक्तसाली योधा थे उन्हें कोई युद्ध में प्रास्त नहीं कर सकता था बताया जाता है कि उन्होंने अर्जुन से अपने मृत्व का रहा से बता दिया था और तब अर्जुन ने उन्हें बाड़ों के सय्या पर लिटा दिया और इसके बाद 9 नंबर पर क्तिक रूप से कमजोर था जिस पर भीम ने गदा मार कर उसकी हत्या कर दोस्तों इस लिस्ट में दस्वें नंबर पर भगवान कृष्ण का नाम आता है भगवान कृष्ण सोला कलाओं में माहिर थे वे जितना मायावी थे उतना ही मानवीत उनके रहत स्मय विक्तित्त को बड़े बड़े योगी और तपसभी भी नहीं समझ पाये थे दोस्तों यहां हम आपसे एक रिक्वेंट जरू करना चाहेंगे कि महाभारत के इन सभी उद्धाओं के लिए एक लाइक जरू कर दिजीगा